आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
An anther is made up of the following major parts. यहाँ पे बोला गया है कि anther के क्या-क्या पार्ट्स हैं। तो पहले बोला गया है lobes, फिर theca, फिर sporangia। तो theca क्या होता है कि theca ऐसे cavities होते हैं जिसके अंदर sporangias develop करते हैं। और इसी हिसाब से जो क्वेश्चन है वो ये है कि which of the following types of anther structure can develop into tetrasporangiate, यानी जिसमें चार, अ, sporangia जो है वो पाए जाएंगे, चार lobes हम कह सकते हैं इन सिंपल वर्ड्स। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो चार लोब वाले anther का जो स्ट्रक्चर होगा वो इस तरीके से बन के सामने आएगा। जहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे चार lobes चार sporangia के जगह हो जाएंगे, जिसके अंदर न्यूमरस पोलन ग्रेन्स जो हैं वो भी हमें दिखाई दे देंगे। तो ऐसे जो एंथर्स होते हैं जहाँ पे चार sporangia या चार lobes पाए जाते हैं, इनको हम लोग डाइथीकस anther के नाम से जानते हैं। डाइथीका मतलब कि अगर इसके anther के स्ट्रक्चर्स को देखें तो वो anther का स्ट्रक्चर जो है वो ऐसे दो anther वाले जगह होते हैं, और यही anther जब हम लोग बाइफर्केट करते हैं तो ऐसा स्ट्रक्चर हमें दिखाई देता है, और उसी anther का नाम डाइथीकस anther होता है। इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन ही यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी अगर देखा जाए तो फिलामेंटस एंथर्स जो होते हैं वहां पे हम कह सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा थिन, अ, सरफेस होता है और lobes जो है वो वैसे नहीं दिखाई देता है। मोनोथिकस में सिर्फ दो, अ, sporangia पाए जाते हैं, यानी दो lobes, और अनलोब्ड में क्या होता है कि एक ही sporangia पाए जाते हैं। तो इसी हिसाब से करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पे थर्ड ऑप्शन, और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।